हालो व्रिवान ग्रेडिंग्स फ्रम डॉक्टर रैश्मी सोमेपथी एक क्वेशन जो रिपेटिडली पेरिंट्स दुवरा पूछा जाता है कि क्या ओर्टिजम पूरी तरह से ठीक हो सकता है तो ओर्टिजम एक तरह से गर कही जाए तो एक मॉडेन बिमारी है यह यह बिमार इसके बारे में इतनी जादा हो गई है कि पेशिंट्स के जो सिम्टम्स होते हैं इमीडियेटली पकड में आ जाते हैं पेरिंट्स बहुत समय वेस्ट किये बिना कंसल्ट करते हैं साइकॉलजिस से कंसल्ट करते हैं बहुत लोग साइकेट्रिस के पास आते हैं बहुत लोग किन चीजों पर ये आधारित है, किन चुछ रूपे डिपेंड करता है कि और पुरीता से ठीक हो सकता है यह नहीं सबसे पहले बात यह है कि और जो डाइगनोसिस है कितनी जल्दी बनाया जाता है विदिन थ्री एर्स अगर डाइगनोसिस बन जाता है, तीन साल के अंदर-अंदर की बच्चे को ऑर्टिजम है तब काफी जादा चांसस होते हैं कि यह ऑर्टिजम अल्मोस्ट नाइंटी परसंट तक ठीक हो जाता है क्योंकि जो बच्चा होता है, बोलना जब शुरू करता है, जब बैबलिंग शुरू करता है, 12-13 महीने के अंदर बोलने की और बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं तो पापा नाना ये सिंगल सिंगल से जो words हैं वो बोल लेते हैं और उसके बाद उनको language regression हो जाता है पेशन से बाते हैं तो बताते हैं कि मेरा बचा तो पहले अच्छा बोल रहा था शुरुआत कर दी थी और उसके बाद उसको पता नहीं बुखार हुआ या कहीं गिर गया उसके बाद से उसने बोलना बन कर दिया तो उनको तो ये लगता है कि ये इस कारण से यानि बुखार हुआ गिरने के कारण हो गए लेकिन रिग्रेशन 12 से 18 मेने के बीच में कभी भी आ सकता है और यही और्टिजम का सबसे important indication होता है अगर हम speech delay और और और्टिजम के difference की बात करें जो कि almost मैं सभी वीडियो में बताती हूँ क्योंकि सबसे ज़ादा जो confusion होती है पेरेंट्स को यही होती है कि पता नहीं मेरे बच्चे को autism है या speech delay है तो autism के अंदर बच्चा बोलना शुरू कर चुका होता है और बाद में उसको बन कर देता है बाद में regression हो जाती है speech delay के अंदर बच्चे ने कभी शुरुआत ही नहीं की होती है तो speech delay और autism का एक major difference आप जान ले और यहां से आपको पता लग जाएगा कि speech delay है या autism है दूसरी important चीज़ है कि जो speech delay होता है उसके अंदर almost जितने भी milestones होते हैं वो delayed होते हैं बैटना, बच्चे का चलना, जंप करना, और बोलना सारे milestones, teething, head holding ये सारे symptoms delayed होते हैं अगर speech delay होता है तो बाखी के milestones भी delayed होते हैं और autism के अंदर बच्चे सही रहते हैं बिल्कुल normal development उनका रहता है 16-18 जो महीने का टाइम होता है उस समय तक वो अच्छा खासा बोल चुके होते हैं सिंगल सिंगल वर्ट बोल चुके होते हैं back to the previous state यानि कि वो बच्चे बोल नहीं पाते हैं तो जो autism है it usually comes with ADHD यानि अगर बच्चे को autism है यानि अपनी बाते वो नहीं कह पा रहा है बोल नहीं पा रहा है तो वो अपने expressions को दूसरे forms में लेके आएगा और दूसरे forms में मतलब hand flapping करना या किसी भी चीज़ को repeat करना या किसी toy के साथ या किसी एक चीज़ के साथ बहुत जादा addict हो जाना जैसे कि जादा थर बच्चे किसी एक toy के साथ काफी जादा चिपाग जाते हैं उसके पूरे time उनको वो चाहिए होता तो यह भी autistic बच्चों के अंदर होता है नाम को respond नहीं करना आई contact नहीं करना तब यह सब चीज़ जब होती हैं तो बच्चे के अंदर ADHD की भी लक्षन आते हैं क्योंकि बच्चा अपनी बाते नहीं बोल पा रहा है communicate नहीं कर पा रहा है तो anxiety develop होने लगती है और वो hyperactive होने लगते हैं hyperactive में क्योंकि बच्चे socialize नहीं करना जानते हैं तो दूसरों के साथ वो जब भी मिलते हैं जब अपनी age की बच्चों के साथ मिलते हैं तो उनको धक्का मुकी करते हैं क्योंकि उनको अंदर anxiety होती है ऐसा नहीं कि उनका behavior violent होता है they are just expressing their anxiety तो head bang कर लेते हैं ममी के बाल खीचना या इस सारे symptoms बच्चे के अंदर आते हैं तो ये भी सारे symptoms अगर बच्चे के अंदर autism है तो ADHD भी आता है और ये भी एक hindrance बनता है treatment में एक और important चीज जो दिहान में रखनी है जिनको भी autism होता है जिन बच्चों को autism होता है उनकी जितनी जल्दी speech therapy और occupational therapy start हो जाए along with the treatment वो बहुत अच्छा रहता है बहुत से लोग ऐसे हैं जो ऐसे areas में रहते हैं जिनको ये facilities available नहीं हो पाती हैं centers काफी दूर होते हैं या afford नहीं कर सकते हैं तो उनके लिए दूसरे options भी available होते हैं वो speech therapy तो बहुत हद तक mothers भी करा लेती हैं occupational therapy में जैसे की जिए कि सिखाया जाता है बच्चे को चोटी-चोटी चीजे कैसे करनी है जैसे brushing कैसे करनी है या holding कैसे करनी है बहुत सारे चोटी-चोटी चीजे जो बच्चे को नहीं पता होती है वो सारे occupation therapy में कराई जाती है speech therapy में आपके जो tongue है उसका articulation कैसे होता है simple-simple mothers भी इसको बहुत हद तक करा सकती है आजकल videos भी available है speech therapy कैसे करनी है तो mothers भी करा सकती है अगर आप अपने बच्चे को treatment के साथ में यह therapies दे रहे है although यह therapies काफी long चलती है तब यह भी काफी अच्छे chances होते हैं कि autism पूरी तरह से ठीक हो सकता है next है अगर family में कोई भी और दूसरी psychological issues है parents के अंदर anxiety है या parents के अंदर ADHD है या कोई भी ऐसे genetic issues है autism को काफी हता कंट्रोल करने का कि family का environment कैसा है अगर घर का महौल अच्छा है जो parents उनकी आपस की जो understanding है वो बहुत अच्छी है बच्चे के हमेशा positive घर में रहता है positive environment रहता है तभी भी काफी जादा चांसे होते हैं कि autism ठीक हो सकता है autism में बच्चे को बोलने के लिए help करने के लिए बहुत important चीज़ यह है कि जो भी भी बच्चे को ये issues होते हैं तो बहुत सारे ऐसे families होते हैं जिसमें bilingual लोग होते हैं कोई Marathi बोल रहा है तो कोई Gujarati बोल रहा है कोई Hindi बोल रहा है कोई English बोल रहा है कई बार ऐसे families के set-ups होते हैं जहां पर दो-दो language एक साथ बोली जाती है तो जिन घरों में autistic बच्चे हैं उनके घर में कोशिश ही के जाए कि कम से कम एक ही language बोली जाए क्योंकि बच्चा काफी confused हो जाता है जिन words को pick करना होता है तो एक single language से उनकी बच्चों के जो language development है वो जादा अच्छी होती है बाद में जब बच्चे को एक primary language एक mother language आ जाए तब आप दूसरी language में भी उसको डाल सकते हैं तो किसी भी बात को pick करने के लिए जरूरी है कि वो एक ही language घर पे बोली जाए जो भी language आपकी है पेरेंट्स को या ग्रेंड पेरेंट्स को तो यही language बोले जाएगे आकसर ऐसा देखा जाता है कि जो ग्रेंड पेरेंट्स है वो अपनी mother tongue बोल रहे हैं पेरेंट्स जो है तब बहुत important time होता है बच्चा जब सोने के लिए लेटा है तब बहुत important time होता है जिस समय पेरेंट्स के availability बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि पेरेंट्स काफे साथा busy होते हैं तो आज गला साथ देखा जाता है बच्चा जो भी बच्चे ने किया हो पुरे दिन क्या अच्छा लगा क्या नहीं अच्छा लगा for the whole day, what is the planning for the next day यह सारी चीज़ आप बच्ची साथ discuss कर सकते हैं ओर्टिजम ठीक होगा या नहीं होगा एक और बात पर depend करता है कि बच्चे का डाइट क्या है बच्ची की sleep cycle क्या है तो बच्ची की डाइट में sugar को exclude कर देना है पूरी तरह से especially the white sugar इसको पूरी तरह से खतम कर देना है क्योंकि यह आपके बच्ची की जो energy है उसको भी बढ़ा के रखता है बच्चा हमेशा hyper ही रहता है कुछ सुनने को त्यार नहीं होता है तो sugar को cut down कर देना है fruit sugar पूरी तरह से लाउड है sugar के alternative जैसे डेट से यानि इन सब चीज़ों को या गुड़ है इन सब चीज़ों को एड़ कर सकते है fruit sugar की चीज़ों नहीं देनी है also the packaged food जो होते है जो chips है या जिनमें palm oil का content रहता है bakeries है इनको totally avoid कर दें और एक और important चीज़ है sleep cycle is very important ऐसा देखा जाता है कि जो बच्चे autistic होते है उनका जो sleep cycle होता है बहुत disturbed होता है मारे पास ऐसे भी किसे जाते हैं जिसमें बच्चा सुबग की चार बज़े तक खेलता है उसके बाद सोता है parents भी बहुत परिशान होते हैं तो बच्चे का साइकल नहीं कर पा रहे है तो जब तक बच्चे का साइकल नहीं है सही होता है तब तक autism का ठीक होने का बहुत पासिबिटी नहीं है तो sleep cycle should be very important and should be taken care for तो बच्चे का सोने का साइकल, ओटने का साइकल एक biological rhythm होता है biological clock होता है तो यह सारे जो factors है इनका ध्यान रखना है and also the very important thing जो gadget time है या जो screen time है that has to be reduced बच्चे को बाहर लेके जाना और जो चीजों को explore करने देना is very important थोड़ी से distance से आप बैट करके बच्चे को पार्क मे लेके गए हैं तो हमेशा क्या करते हैं तो खिलता ही निए दूसरे साथ तो अपने पास ही रख लेते हैं या बढ़ों के साथ उसको busy रखते हैं तो इससे बच्चे का development नहीं हो पाता बच्चों को बच्चे के साथ बहुत सारा time देना पड़ता है तब ही वो socialize करना सीखेंगे तब ही वो अपने बच्चों से वो सीखेंगे कि उनको वो दूसरे बच्चे क्या करे है और उनको copy करने के कोशिश करेंगे बढ़ों के ऐसे कोई भी चीज नहीं जिसको वो लेक करके copy करें या उनके like कोई चीज नहीं होते हैं दूसरे बच्चों को धक्का दे देते हैं तो यह सारी चीज आप जब सिखाते चिखाते इनको train करेंगे तब ही socialize होना शुरू हो जाएंगे उतने ज़्यादा hyperactive या tantrums नहीं थो करेंगे तो यह सारे factors को अगर हम ध्यान में रखते हैं तो autism पूरी तरह से manageable है, पूरी तरह से ठीक हो सकता है और सिर्फ जरूर थे इनी बातों को ध्यान में रखने की जो हमने इस वीडियो में भी discuss किया है और homeopathic medicines are very safe और अगर थोड़ा लंबा treatment चलता है और जो autism होता है इसका treatment लंबा ही चलता है एक से लिकर तीन साल तक टाइम है depending upon कि बच्चे को symptoms कितने हैं बच्चे की age कितनी हैं, कितनी age वे diagnosis हुआ है उसे साफस का treatment चलता है बहुत से important दवाईयां हैं जो specifically patient to patient vary करती है वही बात मैं दुबारा repeat करना चाहूंगी कि autism की treatment के लिए homeopathy में constitution treatment होता है बच्चा हर बच्चे से अलग होता है हर बच्चे के symptoms autism में अलग आ रहे हो सकता है बच्चे को अदने सिर्फ autism का symptoms हो hyperactive नहीं हो हो सकता है कि बच्चे के जो कुछ बच्चे होते हैं जो डरते बहुत हैं इवन ये भी पूशना पड़ता है कि क्या बच्चे का जो बर्थ क्राई था वो डिलेट था यह नहीं था माइल स्टोंस कैसे थे और बाकी की जो डिवालप्मेंट्स थे वो लाइफ में कैसे रहे उसके अभी तक के तो यह सारे चीज़ डिटेल में लेने के बाद एक स्पेसिफिक दवा निकाले जाती है और लंबे समय तक उसका ट्रीटमेंट चलता है बच्चा पूरी तरह से नार्मल हो जाता है और इस पे कोई भी सिंटम्स कोई भी स्ट्रेंस नहीं बचते हैं कि और्टिजम पूरी तरह से ठीक हो सकता है या नहीं तो आई होब यह इन्फोर्मिशन आपको पसंद आया हुए अगर आप में इसे ट्रीटमेंट लेना चाहते हैं तो पहले कोई भी बात कोई भी क्वेरी स्पूशन चाहते हैं तो कॉल में फैर आपको यूज कर सकते हैं जिसकी बाके की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी अगर आप मेरे साथ जूम या फोन कॉंसलिटेशन करके अपनी केस को डिसक्स करना चाहते हैं अपने ट्रीटमेंट स्टार्ट करना चाहते हैं तो वाट्साप नमबर 7017991940 पर वाट्साप करके अपन झाल चुल्स आ हिए